Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 30 अप्रैल 2022 है, तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article world economic outlook के बारे में है। हाल ही में इसे आईएमएफ ने रिलीज किया है। काइंड ऑफ रिपोर्ट है ये। इस रिपोर्ट को साल में दो बार आईएमएफ रिलीज करता है, एक बार अप्रैल में और दूसरी बार अक्टूबर में। इसके अलावा ये इसकी कुछ अपडेट्स भी रिलीज करते हैं, जैसे जनवरी और जुलाई में दो अपडेट्स आती हैं। तो जो अप्रैल की अपडेट है वो जुलाई में आती है, जो अक्टूबर की अपडेट है वो जनवरी में आती है। इसके माध्यम से वो दुनिया भर की इकोनॉमीज में जो भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उनका प्रॉपर एनालिसिस करते हैं, जो भी मेंबर कंट्रीज हैं बेसिकली उनके लिए, कि उनकी इकोनॉमीज में क्या रिस्क हो सकते हैं या फिर क्या अनसर्टेनिटीज हो सकती हैं। क्या निकल के आया इस बार? India की जो ग्रोथ फोरकास्ट है उसमें 80 या 80 बेसिस पॉइंट की कमी की है आईएमएफ ने, और जो फोरकास्ट है उसे 8.2% पे लाया गया है। ये भी कहा जा रहा है कि India का इंपोर्ट बिल बढ़ा है, मतलब इंपोर्ट पे अब सरकार को ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं। रीज़न बिल्कुल साफ है, दुनिया भर में कमोडिटीज़ के और फ्यूल के प्राइसेस बढ़े हैं। इसका एक रीज़न बेसिकली तो रशिया यूक्रेनियन वॉर भी है, इससे हमें ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं। तो 2022-23 के लिए जो India में करंट अकाउंट डेफिसिट होगा दैट विल बी 3.1%, जबकि 2021-22 में 1.6% था। एडिशनली दुनिया भर की इकोनॉमीज स्लो हो रही हैं तो डिमांड गिर रही है, तो India का एक्सपोर्ट भी प्रभावित होगा। जब डिमांड कम होगी तो एक्सपोर्ट भी कम होगा, वाजिब सी बात है। बात करते हैं आईएमएफ के बारे में। वर्ल्ड बैंक के साथ ही इसे भी बनाया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, ताकि दुनिया भर की इकोनॉमीज को स्टैब्लिश करके एक उनको रिकंस्ट्रक्ट किया जा सके। 1945 में आईएमएफ जो स्टैब्लिश होता है ये 189 कंट्रीज जो राइट now इसके मेंबर्स हैं उसके तहत ये लगभग नियर ग्लोबल मेंबरशिप अटेन कर लेता है। लगभग दुनिया का हर देश या जो भी सिग्निफिकेंट कंट्रीज हैं वो इसका हिस्सा तो हैं ही, सारे तो डेफिनेटली नहीं है। India ने दिसंबर 1945 को आईएमएफ को ज्वाइन कर लिया था। आईएमएफ का प्राइमरी पर्पस ये है कि दुनिया भर में जो मॉनेटरी सिस्टम है वो स्टैब्लिश्ड रहे, एक्सचेंज रेट का सिस्टम बढ़िया से काम करता रहे, ट्रांजैक्शंस वगैरह जो पेमेंट्स हैं ट्रेड में वो सब ठीक ठाक चले, उसमें कोई दिक्कत ना हो, इंटरनेशनल पेमेंट्स वगैरह ठीक ठाक चलती रहे। आईएमएफ की एक और इंपॉर्टेंट रिपोर्ट होती है, that is global financial stability report. देखिए रिपोर्ट्स एंड ऑल पे या इंडेक्स पे से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 2016 में इस इंडेक्स पे क्वेश्चन पूछा गया था, ease of doing business index, इसे कौन रिलीज करता है? सही जवाब बिल्कुल साफ था, सी वर्ल्ड बैंक। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, you need to be prepared for these kind of questions. आगे बढ़ने से पहले जानकारी है प्रारंभ बैच 2023 के बारे में। जो बेसिक जानकारी है वो ये है कि दो दिनों के लिए ये कोर्स ओपन है, 30 अप्रैल और 1 मई को। इस कोर्स को आप प्लेटफॉर्म पे और मतलब जो पोर्टल है और जो एप्लीकेशन है दोनों ही जगहों पे जाके एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको इस कोर्स को एक्सेस करना है प्लेटफॉर्म पे तो आपको video dot only dot in पे जाना होगा, बाकी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर यहाँ मेल भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो वर्ल्ड कोल एसोसिएशन के बारे में है। गेनवेल इंजीनियरिंग पार्टनर्स ने वर्ल्ड कोल एसोसिएशन के साथ मिलकर भारत में सस्टेनेबल कोल माइनिंग को प्रमोट करने का एक मैकेनिज्म ऑप्ट किया है कि जो कोल माइनिंग है वो ऐसे हो कि Environment को नुकसान ना हो। वर्ल्ड कोल एसोसिएशन की अगर हम बात करें तो ये एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन गवर्नमेंटल एसोसिएशन भी है, सरकारें इसमें इन्वॉल्व नहीं होती। यूनाइटेड किंगडम लंदन में बेस्ड है। ग्लोबल कोल इंडस्ट्रीज को ये रिप्रेजेंट करता है। पहले इसका नाम वर्ल्ड कोल इंस्टीट्यूट हुआ करता था। 2010 में इन्होंने अपना नाम बदल के ये वर्ल्ड कोल एसोसिएशन रख लिया। ये लॉबी करते हैं जो कोल एंटिटीज हैं उनके लिए, वर्कशॉप वगैरह ऑर्गेनाइज करते हैं और कोल के लिए इंफॉर्मेशन जो भी डिसीजन मेकर्स हैं उन तक पहुंचाते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ब्रह्मोस के बारे में है। ब्रह्मोस का एक एंटी शिप वर्जन अभी हाल ही में सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया। ब्रह्मोस जो कि एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, इसे इंडियन नेवी और अंडमान एंड निकोबार कमांड के द्वारा मिलकर टेस्ट फायर किया गया है। ब्रह्मोस के बारे में बात करें तो ये एक ज्वाइंट वेंचर है जिसे India की ओर से डीआरडीओ और रशिया की ओर से एनपीओएम ने डेवलप किया है। ब्रह्मोस दो नदियों के नाम का एक मिक्सचर है, ब्रह्मपुत्रा और मोस्कवा, दोनों को शॉर्टन करके ब्रह्मोस बनाया गया है। दो स्टेजेस पर इसमें फ्यूल होता है, एक होता है सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन और दूसरा होता है लिक्विड रैमजेट। ये दोनों इसे फ्यूल करते हैं। फर्दर मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है, लैंड, एयर, सी सभी जगहों से इसे लॉन्च किया जा सकता है। पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ अपने टारगेट को हिट करता है। दिन रात और किसी भी वेदर कंडीशन में ब्रह्मोस काम करने में कैपेबल है और सिक्योरिटी इंश्योर करता है। फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे वर्क करता है, मतलब आपको लंबे समय तक इसे गाइड नहीं करना होगा। आपने इसे लॉन्च कर दिया, इसके बाद ये अपने टारगेट को जाके हिट करेगा। इस, इससे होता क्या है कि सोर्स पता कर पाना मुश्किल होता है कि कहां से मिसाइल आ रही है। फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल है जो वर्तमान में India ऑपरेशंस में लेता है। इसकी स्पीड मैक 2.8 की है, रफली साउंड की स्पीड का 3 गुना। इंडियन एयरफोर्स ने सक्सेसफुली कुछ समय पहले इसका जो टेस्ट फायर है वो सुखोई फाइटर जेट से किया था। हाल ही में इसे इंडियन नेवी ने भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया, इसका जो एडवांस वर्जन है। अब यहाँ पर देखिए, एमटीसीआर में India की एंट्री हो चुकी है 2016 में, इसीलिए इस प्रकार की मिसाइल्स की रेंज हम बढ़ा सकते हैं। प्लान है कि इसकी रेंज अभी हम 450 किलोमीटर की करेंगे और फिर इसे बढ़ा के 600 किलोमीटर की रेंज तक ले जाया जाएगा। इनिशियली जो इसकी रेंज है वो 290 किलोमीटर की हुआ करती थी, जबकि इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है because हम एमटीसीआर का पार्ट नहीं थे तो हम इसकी रेंज को 300 के ऊपर नहीं ले जा सकते थे। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो पेरुम्बकम वेटलैंड के बारे में है। ये वेटलैंड चेन्नई में है, तमिलनाडु में। वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट ने बहुत पहले ये कह दिया था कि इस वेटलैंड को फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाए, लेकिन प्रोसीजरल डिले की वजह से अभी तक ऐसा नहीं किया गया and that is the reason कि ये वेटलैंड न्यूज में है। पेरुम्बकम वेटलैंड जो चेन्नई में लोकेटेड है, ये बर्ड्स का एक फीडिंग हैबिटेट है। ये पल्ली करनई जो फ्रेश वाटर मास वेटलैंड है उसी का एक एक्सटेंशन है, फैला हुआ हिस्सा है। जो वेटलैंड है वो बर्ड्स के लिए एक पीसफुल Environment प्रोवाइड करवाता है चेन्नई में। फर्दर जो पेरम्बकम वेटलैंड है ये 132 स्पीसीज का घर भी है, जिनमें कुछ नाम हैं white spotted garden skink, Russell viper, dwarf gourami, chromide, window pane oyster और कुछ और। इन सारे बर्ड्स के नाम बेसिकली हो सकता है आपको पता ना हो तो याद रखना जरूरी भी नहीं है। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो गार्बोलॉजी के बारे में है। गार्बेज को ट्रीट करने की जो मैकेनिज्म है, जो साइंस है, that is garbology. यहां पर वेस्ट को उसके सोर्स पे, अभी देखिए जो कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि वेस्ट को उसके सोर्स से सेग्रीगेट करना, उसकी कंपोस्टिंग कैसे होती है, जो रेजिन होता है, जो एक चिपचिपा पदार्थ होता है प्लास्टिक का, उसकी कोडिंग के बारे में जानकारी इकट्ठा करना, कुल मिला के गार्बोलॉजी के जो भी लेसन्स हैं उन्हें स्कूल के सिलेबस में डाला जाएगा ताकि आगे आने वाली जो जनरेशन है, जो बच्चे हैं, वो इस प्रकार के मैकेनिज्म को समझ सकें और वेस्ट मैनेजमेंट को साइंटिफिकली एड्रेस कैसे किया जा सकता है उसके बारे में भी जानकारी रखें। तो जो गार्बोलॉजी है वो मॉडर्न कल्चर है जिसके माध्यम से हम ये समझते हैं कि गार्बेज को हमें कैसे हैंडल करना है। अगर हम इसे एकेडमिक डिसिप्लिन का हिस्सा बना देते हैं तो फिर इसके लिए जो भी समझना होगा आने वाली जनरेशन के लिए वो काफ़ी आसान हो जाएगा। वैसे इसकी शुरुआत एकेडमिक डिसिप्लिन में डिसिप्लिन में यूनिवर्सिटी ऑफ एरिजोना में की गई थी, जो विलियम रैथजे थे, उन्होंने इसकी शुरुआत करी थी। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो एमएसएमई सस्टेनेबल सर्टिफिकेशन स्कीम के बारे में है, जहां पे जेड सर्टिफिकेशन की बात की जा रही है, ZED। अभी हाल ही में इस सर्टिफिकेशन स्कीम को लॉन्च किया गया है, एमएसएमई सस्टेनेबल सर्टिफिकेशन स्कीम को लॉन्च किया गया है। बाकी जो जेड का मैकेनिज्म है वो तो काफ़ी पहले से चल ही रहा है। इसे मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ने लॉन्च किया है। अवेयरनेस कैंपेन है बेसिकली ये कि जो ZED है, यानी कि जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट, इस प्रैक्टिस को ऑप्ट करें एमएसएमईज, वो ऐसे प्रोडक्ट डेवलप करें जिनमें डिफेक्ट ना हो और वो हमारे Environment को नुकसान ना पहुंचाते हो, हेल्थ को नुकसान ना पहुंचाते हो। तो फेज्ड मैनर में इस एमएसएमई, एमएसएमई जो हैं उन्हें इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने को कहा जाएगा। पहले फेज में फोकस होगा मैन्युफैक्चरिंग पे और दूसरे फेज में फोकस होगा सर्विस सेक्टर पे। यहाँ पे जब कोई भी एमएसएमई ZED के सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई करता है तो जो सर्टिफिकेशन का खर्चा आएगा उसके लिए सरकार कुछ सब्सिडी भी देगी, जैसे कि 80% सब्सिडी माइक्रो एंटरप्राइज को, 60% स्मॉल एंटरप्राइज को और 50% मीडियम एंटरप्राइजेस को सब्सिडी दी जाएगी। फर्दर 10% की सब्सिडी एडिशनल दी जाएगी ऐसे एमएसएमईज को जिन्हें ओन किया जाता है किसी वुमेन एससी एसटी एंटरप्रेन्योर के द्वारा, या फिर कोई ऐसा एमएसएमई जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में है, हिमालयन रीजन में है, लेफ्ट विंग जो एक्सट्रीमिज्म से प्रभावित एरिया है वहां पर है, आइलैंड टेरिटरीज में है या फिर एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट में है, तो उन्हें भी ये इंसेंटिव मिलेगा। इसके अलावा 5% की एडिशनल सब्सिडी मिलेगी ऐसे एमएसएमईज को जो स्फूर्ति स्कीम के तहत आते हैं, that is scheme of fund for regeneration of traditional industries, या फिर जो MSc CDP cluster development programme है उसके तहत जो एमएसएम, एमएसएमईज आते हैं उन्हें 5% का और एडिशनल डिस्काउंट भी दिया जाएगा।
टेन थाउजेंड रुपए रुपीज का एक रिवॉर्ड दिया जाएगा अगर कोई एमएसएमई प्लेज करता है कि आने वाले समय में वो ZED को इंप्लीमेंट करेंगे। फाइव लाख पर एमएसएमई अवेलेबल करवाया जाएगा अगर कोई ऐसी एंटिटी है जो कंसल्टेंसी सपोर्ट दे रही है एमएसएमईज को कि वो आने वाले समय में कैसे zero defect zero effect solutions की ओर जा सकते हैं। फायदे तो कई सारे हैं, इससे वेस्ट को हम अच्छी तरीके से रिड्यूस कर पाएंगे, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, एनवायरनमेंट को हम कॉन्सेशंस क्रिएट कर पाएंगे, एमएसएमईज को एनर्जी बचेगी और हम नेचुरल रिसोर्सेज का सही प्रकार से इस्तेमाल कर पाएंगे। स्पेशल 301 रिपोर्ट के बारे में अगला आर्टिकल है। Office of the United States Trade Representative ने हाल ही में इस रिपोर्ट को रिलीज किया। रिपोर्ट का नाम है स्पेशल 301। ये रिपोर्ट आईपीआर के स्टेटस को इवेल्युएट करता है दुनिया भर में। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को कौन सा देश कितना सीरियसली लेता है, इस रिपोर्ट में उसे ही वो मेजर करते हैं। ये देखते हैं कि अमेरिका का ऐसा कौन सा ट्रेडिंग पार्टनर है जो अमेरिका के आईपीआर राइट्स को सिक्योर करता है, रेस्पेक्ट करता है और कौन नहीं करता है। इनके निशाने पर India तो हमेशा से ही रहता है, बिकॉज India की मजबूरियां हैं कि वो आईपीआर राइट को वायलेट कर ही देता है। इसके बेसिस पे वो कंट्रीज को दो लिस्ट में डिवाइड करते हैं। पहला होता है प्रायोरिटी वॉच लिस्ट कंट्रीज, मतलब ऐसी कंट्रीज जहां पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को अक्सर तोड़ा जाता है और उन पर यूएसए को विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। और दूसरा होता है वॉच लिस्ट कंट्रीज, मतलब वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को फॉलो कम कर रहे हैं लेकिन उन्हें अभी भी इस वॉच लिस्ट में नहीं डाला गया है। तो देखिए, जो प्रायोरिटी वॉच लिस्ट कंट्रीज हैं उनमें कई सारे देशों के ये नाम रखते हैं, that is Argentina, Chile, China, India, Indonesia, Russia, Venezuela. ये सभी देश इनकी प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में होते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सर्ट इन के बारे में है। सर्ट इन ने अभी सभी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट एजेंसीज को कहा है कि वो मैंडेटरली किसी भी साइबर सिक्योरिटी ब्रीच को रिपोर्ट करें विद इन सिक्स आवर्स, ताकि वो देख सकें कि ये ब्रीच कितनी थ्रेटफुल थी। सर्ट इन को 2004 में स्टैब्लिश किया गया था Ministry of Electronics and Information Technology के एम्बिट में। सर्ट इन एक नेशनल नोडल एजेंसी की तरह वर्क करता है जो भारत में कंप्यूटर सिक्योरिटी इंसिडेंट्स को इंश्योर करता है। सर्ट इन, जो सर्ट इन है वो इंडियन साइबर कम्युनिटी के डोमेन में जो भी थ्रेट्स आते हैं उन्हें ओवरसी करता है। फर्दर ये एक नेशनल एजेंसी की तरह काम करता है जिसके पास है कई सारे काम और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमेंडमेंट एक्ट 2008 के तहत अपने काम करता है। इनके पास जिम्मेदारी है कोई भी साइबर इंसिडेंट हो उसे उसका डेटा कलेक्ट करना, एनालाइज करना और डिसेमिनेट करना। ये साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट्स को फोरकास्ट और अलर्ट करते हैं कि खतरा है, इमरजेंसी मेजर्स ऑप्ट करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं सभी रिस्पॉन्स एक्टिविटीज के लिए जो भी इंसिडेंट्स हुए हैं उसके लिए, गाइडलाइंस, एडवाइजरीज और वल्नरेबिलिटी नोट्स भी जारी करते हैं। सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस कैसी हो, प्रोसीजर्स, प्रिवेंशन, रिस्पॉन्स ये कैसा हो, रिपोर्टिंग वगैरह कैसी हो, इसके बारे में बताते हैं। और कोई भी ऐसा काम जो इन्हें कहा जाए करने को साइबर सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए वो ये करते हैं। रिविजन करेंगे। सर्ट इन 2004 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत स्टैब्लिश किया गया। अभी अभी तो बताया है ये गलत है, Ministry of Electronics and Information Technology यानी कि मैती के तहत है, तो ये तो गलत हो गया। World Economic Outlook, World Economic Forum release करता है, शुद्ध रूप से गलत है। आईएमएफ रिलीज करता है, अभी हमने डिस्कस भी किया है। World Coal Association international non profit non governmental association है, लंदन बेस्ड है, that's true.
Perumbakkam wetland Himachal Pradesh में है, गलत है, तमिलनाडु में है, चेन्नई में, तो ये भी गलत हो गया। तो हमारा आज का ये सेशन समाप्त होता है। पीडीएफ मिल जाएगी आपको ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, जहां पर आप इस लिंक को स्कैन करके भी पहुंच सकते हैं। वहां पे जाइए, पीडीएफ को डाउनलोड करिए, रिविजन करना मत भूलिएगा। So that's all for now, thank you very much.